कि दोस्तों आज के इस प्रेश्ण में हम सत्य और असत्य की बात करेंगे कि जो हमें कतन दिये गये हैं क्या यह सत्य है यह सत्य है तो क्यों और असत्य है तो क्यों कि हमसे कहा गया है कि सत्य असत्य कहीं और कारण भी अपने साथ में आपन बताना है तो हमारा पहला प्रेश्ण है वह प्रतियक प्राकर्ट संख्या एक पूर्ण संख्या होती है हां यह करके लिए विलकुल सही है कि प्रतिय प्राकर्ट संख्या जो है एक पूर्ण संख्या होती है क्योंकि प्राकर्ट ऑद होती है वो एक से शुरू होती है एक दो तीन और प्रमशन अनंत तत चलती है और प्राकर्ट संख्याओं में हम शुन्य को भी शामिल कर दें शुन्य को भी जब हम शामिल कर देते हैं प्राकर्ट संख्याओं में तो प्राकर्ट संख्या बन जाती है कि ऐसे लिएक पहतकी है अब हम बाट करते हमारे दूसरे कतन की दूसरा कतंकि पुर्णांख यह के अची नहीं होता है क्या क्वेस्लिक कर्णक विजिकर रिंग्व संख्या नहीं होती है रिनात्मा पूर्णान को जो होते हैं वह पूर्ण संख्या नहीं होती है इस वज़े से यह गथन दृति जो हमारा असत्य होगा को जलते हैं फेरे तीसरे घतनबर प्रतियेक परीमेरी संख्या एक पूर्णसंख्या होती है इसी एक इस प्रकायर की संहां हैं जो परने संख्या तो यह प्रुम्स संख्या नहीं है इस लिए कर्ण तीन जो है यह भी ऐसकते होगा कि यह कर्ण है सकते हैं तो इसी प्रशनी के साथ हमारी जो प्रशनावली 1.4 है वो संपूर्ण होती है अगली प्रशनावली के नोटिफिक्शन सबसे पहले प्राक्त करने के लिए चैनल को सब्क्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत बुलेगा थैंक्स फॉर वाचिंग कि मैं हट जाओ पॉच्छा ऊटीर बच्छा में बटन बंद रहे हैं अधना दिर्यान प्रशनावली